रिध्धी सिध्धी के दाता मेरे गनपती तेरा बर्त जो करे उसे मिले सन्मती गनेश भगवान की जै आज हम आप लोग को बुधवार बर्त कथा सुनाएंगे आप लोग ये कथा जरूर सुने इस कथा सुने से जीवन के सारी दुख कष्ट दूर होंगे जीवन में सुक समिर्धी के लिए रखे बुधवार का बर्थ, जानिए बुधवार का बर्थ, कथा और आर्थी, बुधवार का दिन सभी देवी देवताओं में सबसे पहले पूझे जाने वाले भगमान गनेश को समर्पित होता है, बुधवार के दिन उपवास रखने का व पुझेस महतु होता है। क्योंकि बुध्वार के देवता, भगवान, गनेश, बुध्धी के देवता है। हिंदु धार्मिक मन्यताओं के अनुसार सफ्सक्ता के सभी साथों दिन अलग-अलग देवी देवताओं को समर्पित होता है। फिर उन्हीं के अनुसार पूजा अराधना की जाती है, बूधवार का दिन सभी देवी देपताओं में सबसे पहले पूजे जानने वाले भगवान गनेश को समर्पित होता है, बूधवार के दिन उपवास रखने का विशेश महत होता है, क्योंकि बूधवार के देपता बरत रखने पर जीवन में शुक समिर्थी आती है और समय मंगल मैव होता है ऐसी मन्यता है कि जो बेक्ति बुधवार के दिन बरत रखता है और पूरे दिन भगवान गनेश की साधना करता है उस बेक्ति के जीवन में कभी भी धन और धाने की कमी नहीं होती है आईए जानते ह बुधवार बर्त की कथा और पूजा आरती एक समय की बात है एक वेक्ति का विवा हुआ कई वर्स बीत गये विवा के बाद उसकी पत्नी एक बार अपने मायके गई थी पतनी के मायके में रहने के कई दिनों बार उसका पती अपने पतनी को विदा कराने के लिए ससुरार पहुंचा ससुरार में कुछ दिन तक रहने के बाद वो पतनी को मायके से विदा कराने की बाद अपने सास ससुर से कही बुधवार का दीन होने के कारण उसके सास ससूर ने कहा कि इस दीन बेटी ससुरार नहीं जा सकती इस कारण बिदाई नहीं हो सकता है लेकिन वह बेक्ती नहीं माना और अपनी पत्नी को माईके से बिदा करवा कर अपने घर की तरफ चल दिया राष्ते में जाते वक्त पत्नी को बहुत तेज से पियास लगी तब पती पानी की तलास में इधर उधर भटकने लगा काफी देर के बाद जब वो पानी लेकर वापस लोटा तो उसने देखा कि पत्नी के पास उसी के भेस भुसा में क्यों उसकी पत्नी के साथ बैठकर बात कर रहा फिर आपस में लड़ने लगे दूसरे बेक्ती ने कहा कि यह मेरी पत्नी है दोनों के बीच भ्यानत लराई होने लगी तब वहां पर कुछ सिपाही आ गए और इस तीरी से उसके असली पती के बारे में पूछने लगे दोनों बेक्ती को देखकर इस तीरी हैरान हो क्योंकि दोनों एक जैसे ही लग रहे थे तब पहला बेक्ती परिसान होकर मन में कहा कि भगमान ये आपकी कैसी लिला है तब ही आकाश वाने हुई कि बुधवार के दिन पत्नी को विदा करवा कर नहीं ले जाना चाहिए यह सब सुनकर पहला बेक्ती समझ गया कि यह भगम बुध की लिल्हां फिर कि वह बेक्ती बुध देव से प्रातना करने करने लगा और चमा मांगने लगा फिर ठाबर नहीं समी बुध देव अंतध्यान हो गये और उस बेक्ती को अपनी पत्नी मिल गई तब ही से हर दिन बुध बार के दिन भगवाण मोरु पुजा होने ल की जै माता पार्बती की जै सिरी गनेश चलिसा जै गनपती सद गुन सदन कभी भर बदन किरपाल बिगन हरन मंगल करन जै जै गीरी जालाल जै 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 गने पती गने राजू मंगल भरन करन सुभकाजू जै गज बंदन सदन सुखि दाता विश्वे बिनाय के बुद्धी बिधाता बक्री टूंडे सुची सुन्डे सुहावन तिलके तिरी पुंडे भाले मने भावन राजती मुनी मुकितने उरे माला स्वर्ने मुकुटी सिरिनयने पिसाला पुस्तकी पानी कुठार तिरी सुल मोदकी भोगे सुगंधिती फूल सुन्दर पितांबर तन साजिती चरन पादु का मूनी मन राजिती धनी सिव सुबन पंसासन भ्राता गौरी लालन विश्वे विखाता रिद्धी सीद्धी तब चवर सुधारे मूसक वाहन सोहत द्वारे कहो जन्मे सुबह कथा तुम्हारी अति सुची पाबन मंगल कारी एक समय गिरी राज कुमारी पुत्र है तु तब किन्ही भारी भयो यगी जब पूरन अनूपा तब पहुँचे तुम्हे धरी दिजिरूपा अति थी जानी के गवरी सुखारी बहुबिधी से बाकरी तुम्हारी अति परसंद हो बे तुम्बर दिन्हा मातु पुत्र हीत जो तब किन्हा मिलही पूत्र तुम्हे बूद्धी विसाला बिना गर्ब धारन यही काला गनिनायक के गुन ग्यान निधाना पुजित प्रथम रूप भगवाना अस कही अंतिधान रूप हो बे पालना पर बालक स्वरूप हो बे बनी सिसु रुदन जभी तुम इठाना लिखी मुख सुख नही गवरी समाना सकल मंगन सुखम मंगल गवाही नाभित सुरन सुबन वर्साही सुंभु उमा बहुदान पुटावही सुर्मु निजन सुत्य देखन अवही लिखी आती आनंद मंगल साजा देखन भी आए सनी राजा निज अब गुन मुन सनी महमाही बालक देखन चाहत नाही गिरिजा कुचु मन भेद बढ़ायो उत सब मोर ना सनी तुम्ही भायो कहत लगे सनी मन सकुचाई का कही रोसी सुमोही दिखाई नहीं विस्वास उमा भर भयो सनी सु बालक देखन कहयो पद तही सनी गरी कोने परकासा बालक सीरी उरी गयो अकासा गिरी जागिरी पिकल होवे धरनी सो दुख दसा गयो नहीं वरनी हाहा कारे मचो कहलासा सनी किन्हो लिक सुत को नासा तुरत गरूर चडी विस्ण सिधायो कटी चक्र सोगज सिर लायो बालक के धर उपर धर्यो प्राने मंत्र पडि संकर डर्यो नाम गने से सुब तब किन्हो प्रथम पूजे बुद्धी नितिवर दिन्हो बुद्धी परीच्छा जब सिव किन्हा पिर्थी भी कर पर्दच नालिन्हा चले सरासन भरिम भुलाई रचे बैठ तुम बुद्धी पराई चरन मा तु पित्र के धरे लिन्हो तिन के साथ परदिछ ना किन्हो धनी गनेस कहीं सिव होए हरसे नबिते सुरन सुमन वहु बरसे तुमही मैमा बुद्धी बढाई सेस सामूख सके नागाई मैमत हीन मलीन दुखारी करण कोन भिधी बिने तुम्हारी भजती राम सुन्दर प्रभुदासा जग परियाग करा करा दुरबासा अब प्रभुदाया दिना पर कीजे अपनी सकती भक्ती कुछी दीजे सिरी गनेस यह चालिसा पाठ करे ध्यान नितने में मंगल गिरे भसे लगे जगत सम्मान संबंध अपने सहस्त दस रिसी पंच मीली देश पूरन चालिसा भयो मंगल मूर्ती गनेश जय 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 शिरी गनेश भगवान की जय आरती शिरी गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा माता जकी पारवती पिता महा देवा एक दंती दायावंत चार भुजा धारी माथे परती लक्सोहे मूस की सबारी पान चड़े फूल चड़े आरे चड़े मेवा लडवन का भोग लगे संत करे सेवा जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा माता जाकी पारवती पिता महा देवा अंधे को आँखी देती कोरिन को काया बाजन को पुत्र देती निर्धन को माया जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा सूर स्या में सरने आए सफल की जे सेवा माता जाकी पारवती पिता महा देवा जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा महादे भगवान की जै